नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी पार यूटूब के इस डिजिटल प्लेटफॉम पर मैं आपकी वोस्ट आर्ति सिंग हाजर हूं आप लोगों के रिए एक भेतरी इन सेशन लेकर जिसमें मैं आज आप लोगों के साथ डिसकस करने वाली हूं अगर आपको यह पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए चैनल में फस्टाइम जिट करने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए देखिए जो यह आज का टोपिक है चाहे आप स्कूल गॉइंग स्टुडेंट हो चाहे आज किसी भी कॉंपिटिटिव एक्जाम की सब्सक्राइब करने वाला है चले स्टाइब करते हैं सबसे बहुत देखिए अभी तक अभी तक आपके कंप्यूटर में पांच जनरेशन आपने बेसिकली पढ़ी होंगी फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन थार्ट जनरेशन फोर्थ एंड आपकी जो पर्जेंट में ज फिचल रही है देखिये हम बात करते हैं फीचर्ट की फीचर्ट की आपको जनरेशन में बेसिकली आप परस्ट जनरेशन की बात करहें क्या क्या पढ़तने हैं कोन-खौन से אैइसे हैं जहां से आपकी डारेक एक फीचा पूछ सकता है देखिए जो आगे मैं बात करो आपके फर्स्ट जनेरेशन का जो चुंपोनेंट है वह क्या यूज किया गया था उसके एग्जांपल ख्याम है और उसका यह सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा रावटूल स्टूडेट के लिए होता है फर्स्ट जनेरेशन की यह फर्स्ट जनेरेशन की जो यह होती है वो स्टूडेट के सबसे ज्यादा रावटूल होती है जो कि जो आपकी डिफ्रेंट डिफ्रेंट बुक्स हैं उनमें आपको डिफ्रेंट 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 इयर मेंशन करें आपकी यह आपकी जो प्रीवेस यह के जितने भ तो first generation में as a main component क्या योज कै गया है था यूज के गया था vacuum tube क्या यूज कैगा था vacuum tube सबसे basic question था उखने को सबसे basic question as a main component यूज कै गया था आग्ल को यе उगया था vacuum tube में इस में इसकी एज बात करती हूं सब को जाए अगर में इनकी बात करती हूं इसके बाद आपकी सिकंड इन डिशन स्टार्ट होगी एच्ट अगर बात करो अगर रही इन पुट और एज आउर आउर पुट डिवाइस क्या था ये सबसे most important question है सबसे most important question और मैं guarantee कहते हूँ 90% students को ये पता भी नहीं होगा कि जो आपकी first correlation थी उसमें aj input और aj output क्या यूज के गाय था आपकी यूज के गाय था punch card क्या यूज के गाय था punch card नेक्स अगर मैं बात करूँ language की अगर मैं बात करती हूं तो लेवेजिस में यूज करी गई थी आपकी लो लेवल लेवेज उसके बाद अगर मैं बात करती हूं एक्जामपल की देखो एक्जामपल का क्योशन आपसे कुछ इस तरीके से पुछा जा सकता है और जैक्टिव टायप का होगा आपको चार जार जारो लोलते हैं चारोफ्षन में आपको तीन एक्जामपल फस्ट चर्डेशन के देडिए जाहेंगे एक लापको ऐसा मिलेगा जो फस्ट चर्डेशन करना इंग ही होगा तो वही आपको यह पूछेगे कि इन में से कौन सा इन में से कौन सा आपके first generation का computer नहीं है यह को सब आप से basic लिए पूछा जाता है first generation का example कौन से है NENH, adweck, adzeck and आपका dunivac क्या क्या कै आपके आपकर से देख लिए NENH, adweck, adzeck and आपका last है dunivac देखो इसका डिटेल इसका डिटेल next part में लेकर आऊंगी क्योंकि आज क्रामें एक short session आप लेकर आए हूं देखें next अगर में बात करते हूं second generation भी second generation में as a main component as a main component क्या हो जो था transistor as a main component second generation में क्या हो जो था आपका transistor एक आपका 1947 से लेकर 1948 तक 1947 से लेकर 1948 तक देखें फिर से मैं बोल रही हूं को लेकर doubt होगा क्योंकि आपने जो बुक पढ़ी है क्या पता उसमें और कोई date मेंशन कर रखी हो यहां पर मैंने बोर्ड पर और कोई date मेंशन कर रही हो यह जो देश है जो भी year मैंने मेंशन करी है यह previous year के जितने भी एक्जाम हुए है उनके बेस पर मैंने मेंशन करी है next अगर में बात करूं AJ input और AJ output device second generation में यूज आपका पंच का next अगर में बात करते हूं आपका आएस का यहां बात करते हूं तो थार जबनेशन में एज इन में यूज हुआ था आईसी आप देखो कि आप सब लोग कॉमेंट करेंगे कि आई से की फूल फॉम क्या होती है अगर किसी को नहीं बता हूँ तो फिर नेक्स सेशन में आप लोगों साथ डिसक्स करूंगी बट अभी मैं देखना चाहिए आपके लोलेज कितनी है आई से की फूल फॉम सब बच्चे कॉमेंट नाइंटीन सिक्स्टी तर देखिए मैं आपके हर एक जो आपका जो भी पॉइंट है उनको दो दो बार रिपीट इस वज़े से करती हूँ कि आपका रिविजन साथ के साथ हो सकें क्योंकि देखिए जो आपका रिविजन है ना कभी पी रट्टे मानने से नहीं होगा जब ईंकोई क्लास लेते हैं घाए जो सब्सक्राइब तो बिल्कुल टीचर को उपर होने चाहिए क्लास होती है तो उसमें हमारी आखे भी कांकि हम सुनते भी और हम देखते भी है तो उससे क्या होता है कि हमें बाद में रख नहीं की जरूरत नहीं होती है आप डारेक्ट समझ करासिं नहीं रगार हो आपारा नाइंकि में पता हुद्धा की बोर्ड एंड मो रिदर की बोर्ड एंड मोनिटर की एंड मोरीटर सब्स नहीं इनीफडर की तरता है.. एज एइन्पुट और एज अपको से केखा है कीबोर्ड के बारे में एक उर्पिर्षन है जो से फूल्चा जा सकता है कीबोर्ड जेखिए इनपुट तु माउस मिल है काफी सारे होते हैं इनपुट वाइस होते हैं आगम मैं बात करू की बोड को की बोड को प्राइमरी इण फुट डिवाइस नहीं कहा जाता है यह के विच सकते हैं कि प्राइम रिंपुर्ड डिवाइस कौन सा होता है आपको थोनों अक्टेुनील Assassin मिलेगे मास मिलेगा ब कृड लेंगे और इम्ने से कुंसे लूज करी वे थी थर्ट जरुटिर्ट में हाई लेवल लेंवेज नेस्ट करती हुँ इसके चांप जाप की तो इसमें एक पढ़ना है वह है IDM 360 IDM 360 किस जड़ेशन में आपका था घर तर्ड जर्ट जर्ट जरुटि समें अगर मैं बात करूं VLSI की फूर्म कर सकते हैं या थो कहीं रहें वेरी लाज स्केल इंटेशन फिर से बोल रहे हूं वैहीं लाज स्केल इंटेशन ये इतकी फूल फूर्म है आप सह डारेक की भी पूच्छ सकते हैं준 arrest Susp Flu कुम्पोनेंट किसका यूज किया गया था नेक्स अगर में बात करते हूं इयर की तो इयर है इसकी आपकी फॉर्ट जनेरेशन की 1970 से लेकर 1971 तक इसकी यह क्या है 1970 से लेकर 1971 अगर में बात करो आपका एज इंपूट और एज आउट्वूट इवास यहां पर में बात किया यूज के दरण लगा की बोर्ट एंड आपका मोनीटर क्योंकि आप देख रहे हूंगे फिंप जनेरेशन में भी एजटे पर आपके जो डेक्स टोप मोबाइल लेप्टोप यह किसके एक्जामपल है यह एक्जामपल आपके पूर्थ जनरेशन के यानिकि फोर्थ जनरेशन थी उस टाइम पर आपके डेक्स टोप मोबाइल एंड लेप्टोप आ चुके थे इंडिया में बाद में वह अलग बात है बड़ देख नहीं सेवंटी में आपके डेक्स टोप मोबाइल एंड आपके लेप्टोप आ चुके थे नेक्स अगर में बात करो फिफ्ट जनरेशन की फ लार्ज स्केल इंतिडेशन फिर से रिपीट कर रही हूं अल्ट्रा लार्ज स्केल इंतिडेशन यह आपकी फुलपर वी पूछ सकते हैं। लारिक पूछ सकते हैं कि फिफ्ट जनरेशन में ए जे मेल कॉंपोनेंट क्या यूज किया गया था। नेक्स अगर में बात करती हूँ, नेक्स में बीटा कि आपकी जो year, इसमें आपका year जो है, 1971 से लेकर till now, यानि कि परजेंट में भी कौन सी जनरेशन चलती है, परजेंट में चलती है आपकी 5th generation, नेक्स अगर में बात करती हूँ, वहीं आपका as a input or as a output, आपका keyboard and आपका monitor, च्या क्यों उच किया गया था, as a input and as a output, यूच किया गया था, keyboard and monitor, short में कर रही हूँ, kb का मीनिंग, kb का मीनिंग, kb का मीनिंग, kb का मीनिग, बिल्कुल भी नहीं लेना, आपको kilobyte नहीं होगए, आपको च्या कर रही हूँ, keyboard, short में में इंसिं कर रहा हूँ, keyboard, kilobyte नहीं होता है, memory नहीं होती है, वाग में discuss करेंगे, और इसमें language उज़ोई थी, आपकी HLL, याने की high level language, कौन से language उज़ोई थी इसमें, high level language, next अगर में बात करूँ, इसमें का जो एग्जम्पल वो है, PIM, इस एग्जम्पल का है, 5th generation का PIM, आप देखूँ, मैंने आपको एक क्वेशन दिया था, IC की चीप, sorry, IC की चीप, IC की फुल फॉम, IC की फुल फॉम आप कोमेंट सेक्शन में कोमेंट करेंगे, जितने ज़्यादा आप लगों के कोमेंट करेंगे, जितने ज़्यादा आप लगों के कोमेंट आएंगे, उतने ही ज़्यादा, मतलब उतनी चाहरा मैं मोटिवेट होंगी, जितने ज़्यादा आप इसको लाइक करेंगे, इतना ही मेरे को मोटिवेशन मिलेगा आगे मैं ऐसे ही कंटिणू आप लोगों के लिए एक सीरीज जैसे आगे फिर्स्ट स्टाइट किया बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल मैंने आपको टॉपिक करने भी यही डाला था बेसिक सोफ कंप्यूटर या फिर जनेरेशन सोफ कंप् कोमेंट सेटीजिए का आपको हर एक कोमेंट का रिपलाई टाइम टाइम मिलता दहिए आज का सेशन इतना ही रखते हैं मिलते हैं एक और भेतरी सेशन के साथ थेंक यू सो मग्च चैनल में बस टाइम इडिद करें तो चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले आपको आज का कैसे लगा है को में शेक्षिन में यह भी को मेंट करके जो बताइगा थेंक्यों सो मॉइच